दोस्तों William Bonac ने इस साल के ओलंपिया में अपने लाइफ की सबसे वर्स्ट फिजिक दिखाई थी और इस साल ही उन्होंने अपने अपनी लाइफ की बेस्ट शेप भी दिखाई थी, जो कि है अर्नोल्ड क्लासिक। और दोस्तों सारे लोग उनको ट्रोल कर रहे कि उनका गट निकलना चालू हुआ है या फिर उनका स्टमक ब्लोटेड था, उन्होंने अच्छी तरीके से पोजिंग नहीं की। तो दोस्तों फर्स्ट ऑफ ऑल जो William Bonac है और उनके जो कोच है चैट निकोलस, वो इतने ज़्यादा स्मार्ट एंड एक्सपीरियंस है कि वो कभी भी अपने प्रोटोकॉल्स में गलती नहीं करेंगे। हमेशा से जो उनका प्रोटोकॉल चलता है उन्होंने फॉलो किया होगा। बट दोस्तों ये सारे चीज़ें करने के बाद भी जो हमारे कंट्रोल में नहीं रहती वो चीज़ें आती एक्सेस इंटेस्टाइनल गैस, जो कि कभी भी इंसान को हो सकता है। जब इंसान ज़्यादा खाता है और सबसे कम टाइम में खाता है तब उसका पेट जो है वो ब्लोटेड होता है। काफ़ी हद तक ये सारी चीज़ें भी इंसान कंट्रोल कर सकता है। बट इसके बाद एक टर्म आती है जिसको कहते हैं फूड इंटॉलरेंस, मतलब जो फूड पेट में जाने के बाद केमिकल इंबैलेंस होता है उसके वजह से स्टमक ब्लोटेड होता है। डेफिनेटली कुछ ना कुछ तो दिक्कत उनके प्रोटोकॉल्स में जरूर हुई होगी, बट इसका मतलब ये नहीं कि वर्ल्ड के बेस्ट बॉडी बिल्डर नहीं है वो, because उस दिन की बात थी जब वो नाइन्थ प्लेस हो गए थे। बट अगर वो ऑन कंडीशन आते, जैसे कि उन्होंने गेस्ट पोजिंग में अपनी फिजिक शो करी थी, अगर वो वाली फिजिक लेके वो स्टेज पे आते थे then definitely वो बिग रैमी को हटा के उनके प्लेस भी ले सकते थे, because उन्होंने पहले भी बिग रैमी को हराया हुआ है। बट अगर मैं बात करूं अर्नोल्ड क्लासिक की, देन दोस्तों अर्नोल्ड क्लासिक में जो फिजिक उन्होंने दिखाई थी मुझे लगता है उनके लाइफ का सबसे पीक पॉइंट था। और उसकी बात हम अभी करेंगे कि अर्नोल्ड क्लासिक टू ओलंपिया किस तरीके से उनके जो बॉडी का डाउनफॉल हुआ है उसके बारे में हम बात करेंगे। दोस्तों चार महीने से मैं ये यूट्यूब चैनल चला रहा हूँ एंड स्टार्टिंग से मैंने क्वालिटी पे फोकस किया है। कमेंट्स में मैंने बहुत कुछ सीखा है आप लोगों के थ्रू एंड हो सकता है कि मेरे थ्रू जो बिगनर्स लोग हैं उन्होंने थोड़ा बहुत सीखा होगा। तो दोस्तों ये एक बॉडी बिल्डिंग नॉलेज चैनल है, सो अगर आप रियल बॉडी बिल्डिंग लवर हो देन आप मुझे सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर कर सकते हो, बिकॉज हम लोगों को साथ में आगे बढ़ना है। तो चलिए डायरेक्टली स्टार्ट करते हैं। और जैसे कि अर्नोल्ड क्लासिक की फिजिक आपके सामने बिल्कुल लेफ्ट साइड पे एंड राइट साइड पे है ओलंपिया वाली फिजिक। हालांकि ओलंपिया वाले जो फोटो थे उनकी क्वालिटी इस टाइम काफ़ी अच्छी थी, बट जो अर्नोल्ड क्लासिक वाले William Bonac की फिजिक है वो फिजिक इतनी अच्छी है कि उस फोटो को क्वालिटी की ज़रूरत ही नहीं है, बिकॉज इतनी ज़्यादा शार्पर, इतनी ज़्यादा फुलर उनकी फिजिक थी और लेग्स में फुलनेस देख सकते हो किस तरीके से सेपरेशन आता है। बट ओलंपिया में कहीं ना कहीं उनके लेग्स गायब भी हो गए थे, मतलब जो लेग्स में मसल्स है वो प्रॉपर तरीके से विजिबल नहीं हो रहे थे। ओवरऑल बॉडी फ्लैट चल रही थी और स्टमक उनका ब्लोटेड था। आई डोंट नो कि क्या दिक्कत उनके साथ हुई थी। बट अगर बात करूँ मैं आर्म्स की तो आर्म्स भी ठीक ठाक लग रहे थे, बट यहाँ पर जो उनके अर्नोल्ड क्लासिक में आर्म्स फुल दिख रहे थे वो इतने ज़्यादा फुल वो ओलंपिया में नहीं दिख रहे थे। वही लैट्स की भी मैं बात करूँगा एंड ओवरऑल फिजिक की बात करूँगा, शार्पनेस एंड फुलनेस उनकी फिजिक कैरी नहीं करी थी ओलंपिया में। तो अगर फ्रंट डबल बाइसेप की बात करूँ तो किसी को यकीन ही नहीं होगा कि अर्नोल्ड क्लासिक के William Bonac के इसी साल के और ये इसी साल के ओलंपिया के William Bonac के, तो काफ़ी डाउनफॉल उनके फिजिक में आ गया था।
दोस्तों अब बात करते हैं बैक डबल बाइसेप की। एंड दोस्तों जो बैक डबल बाइसेप में अर्नोल्ड क्लासिक में उनके फुलनेस एंड डिटेलिंग आ रही थी वो कहीं ना कहीं इस साल उनके फिजिक में नहीं दिखाई दी। और जैसे कि उनके लैट्स भी थोड़े वाइड दिख रहे होंगे आपको अर्नोल्ड क्लासिक में, बट ओलंपिया में श्रिंक हो गई थी वो पूरी फिजिक। और अगर ग्लूट्स एंड हैमस्ट्रिंग की बात करूंगा देन दोस्तों ज़मीन आसमान का फ़र्क आपको यहाँ पर दिखाई देगा। जैसे कि ओलंपिया वाले फिजिक है उसमें उनकी थोड़ी बहुत कंडीशन तो डेफिनेटली थी, बट फिजिक फुलनेस ही कैरी नहीं करी थी। तो इसलिए मैंने कहा कि उनके कार्ब लोडिंग के प्रोटोकॉल में कुछ ना कुछ दिक्कत हुई होगी या फिर कुछ ना कुछ ऐसा उन्होंने कंज्यूम किया होगा जो कि उनके फिजिक को सूट नहीं करा। और जैसे कि उनके hamstring and glutes Arnold Classic में थे, अगर मुझे लगता है यही फिजिक लेके वो 2023 में आते हैं with 3-4 K G bigger, then definitely top 5 में तो ओलंपिया में जरूर आएगी, बट अर्नोल्ड क्लासिक का टाइटल भी वो जीत सकते हैं, बिकॉज अभी इस साल हमने जजिंग क्राइटेरिया भी चेंज होते हुए देखा है और हो सकता है कि वो ब्रैंडन करी को हरा भी सकते हैं अर्नोल्ड क्लासिक में। सो फर्स्ट ऑफ ऑल देखते हैं कि वो अर्नोल्ड क्लासिक में कम्पीट करते हैं या फिर सीधा वो दूसरा कोई प्रो शो लेके उसमें पार्टिसिपेट करके ओलंपिया का क्वालिफिकेशन लेते हैं। दोस्तों मैंने William Bonac के साथ हमेशा से नोटिस किया, जब वो साइड चेस्ट पोर्ट्स हिट करते तब उनके ग्लूट्स एंड हैमस्ट्रिंग तो नेक्स्ट लेवल पे जाती है, बट जो उनकी राइट वाली चेस्ट है वो प्रॉपर तरीके से इल्यूजन क्रिएट करते हैं लेफ्ट वाले चेस्ट से भी ज़्यादा। बट यहाँ पर यहाँ पर मैं बात करूंगा ओलंपिया की, देन उनकी लेफ्ट वाली चेस्ट ठीक ठाक लग रही थी, बट राइट वाली चेस्ट पॉपअप नहीं हो रही थी और जो उनका शोल्डर के साथ चेस्ट का इंसर्शन है वो भी अच्छा नहीं दिख रहा था। बट आप देखोगे अर्नोल्ड क्लासिक वाले फिजिक, देन उनका राइट वाला बॉडी का पार्ट आप देख सकते हो, चेस्ट एंड शोल्डर कितने ज़्यादा डोमिनेट करे इतने कम हाइट पे भी। तो मुझे लगता है कि ये वाले फिजिक वो लेके आएंगे, देन डेफिनेटली अगले साल उनके लिए काफ़ी ज़्यादा चांसेस होंगे कि वो टॉप 3 या फिर टॉप 4 क्रैक कर सके। फ्रंट लैट स्प्रेड में आपका डाउट क्लियर हो जाएगा कि किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ। जैसे कि फ्रंट लैट स्प्रेड में वो लैट्स जब बाहर निकालते हैं तब वो अर्नोल्ड क्लासिक में लैट्स की साइज़ भी ज़्यादा दिख रही थी और लेग्स में उनके separation, fullness and overall tightness ज़्यादा दिखाई दे रहा, बल्कि उनके जो काफ्स है वो भी ज़्यादा लग रहे थे अर्नोल्ड क्लासिक में। और इससे आप अंदाज़ा लगा सकते हो कि वो कितने फ्लैट थे ओलंपिया में, बिकॉज उनके अपर बॉडी ठीक ठाक लग रही थी बट उनके लोअर बॉडी ने तो बोल दो एक एकदम से उनका साथ ही छोड़ दिया था। और जो चेस्ट में उनका फुलनेस आ रहा था अर्नोल्ड क्लासिक में, कहीं ना कहीं वो ओलंपिया में नहीं दिखता, बट ओलंपिया में उनके चेस्ट में फाइबर दिखते। हो सकता है कि फोटो क्वालिटी पे भी डिपेंड हो, बट स्टिल इंप्रेसिव नहीं लग रहे थे जितने कि वो अर्नोल्ड क्लासिक में दिखते। तो जो लोग कहते कि William Bonac का करियर फिनिश हुआ या फिर William Bonac का गट बाहर निकलना चालू हुआ है, तो दोस्तों ये इसी साल की उनकी फिजिक है अर्नोल्ड क्लासिक की, इसलिए मैंने ये वीडियो बनाया कि William Bonac कभी भी कमबैक कर सकते हैं और ये फिजिक को लेकर अगर वो कमबैक करेंगे देन डेफिनेटली अर्नोल्ड क्लासिक में उनको कोई हरा नहीं सकता। साइड ट्राइसेप के पोज में जो उनके आर्म्स मैसिव लग रहे थे अर्नोल्ड क्लासिक में, कहीं ना कहीं हमने वो चीज़ मिस करी ओलंपिया में, और जो उनके चेस्ट में लेफ्ट वाले फाइबर दिख रहे थे वो भी कम हो गए ओलंपिया में। तो दोस्तों जो लोग फैंस है William Bonac के वो डेफिनेटली डिसअपॉइंट हुए होंगे। और दोस्तों William Bonac एक पोटेंशियल वाले एथलीट है जो कि फिर से कमबैक ज़रूर करेंगे एंड वही वाली condition with 2-3 K G more muscle mass वो 2023 में हमें दिखाई देंगे, बिकॉज वो जब भी स्टेज पे स्टेप करते वो इंप्रूवमेंट के साथ ही स्टेप करते।
गाइज अगर आप आर्नोल्ड क्लासिक और ओलंपिया वाला William Bonac का नॉर्मल फोटो देखोगे देन आपको वहाँ पे कोई भी डिफरेंस नोटिस नहीं होगा। बट आप जब ये लैट स्प्रेड वाला फोटो देखोगे, बैक लैट स्प्रेड वाला, तो William Bonac की लैट्स की साइज कितनी श्रिंक हुई थी ओलंपिया में आप डेफिनेटली देख सकते हो। और जो ग्लूट्स एंड हैमस्ट्रिंग पे डाउनफॉल आ गया था वो काफ़ी होता। और मुझे लगता है कि ये ओनली उस दो दिन की बात है, बिकॉज जब दस दिन पहले उन्होंने फिजिक अपडेट दिया था, जब उन्होंने गेस्ट पोजिंग करी थी, सारी चीज़ें ऑन पॉइंट लग रही थी, तो जस्ट मसल में ग्लाइकोजन नहीं होगा या फिर कह सकते हो कुछ ना कुछ तो गलती हुई होगी। बट लेट्स सी, मैं तो बहुत एक्साइटेड हूँ कि वो आर्नोल्ड क्लासिक नेक्स्ट ईयर में क्या फिजिक लाने वाले हैं एंड किस तरीके से कमबैक करने वाले हैं। तो इसके बाद मैं दोस्तों बात करूंगा सबसे most dominating pose of William Bonac, most muscular, जो कि आजकल मैंडेटरी कंसिडर किया जाता है। और इस पोज में क्लियरली सब लोगों को समझ आएगा कि कितना ज़्यादा डाउनफॉल आ रहा था और कितने ज़्यादा प्रोटोकॉल में गलती हुई होंगी William Bonac के, एंड वो खुद कितने नाराज़ होंगे खुद से, बिकॉज जो मोस्ट मस्कुलर का पोज था आर्नोल्ड क्लासिक का, William Bonac का एक आइकॉनिक पोज था एंड उनके लाइफ का सबसे बेस्ट पोज हुआ होगा ये, ऐसा मुझे लगता है, बिकॉज काफ़ी ज़्यादा फुलनेस कैरी कर रही थी उनकी फिजिक और उनकी हाइट भी काफ़ी छोटी है एंड छोटे फ्रेम पे उन्होंने इतना ज़्यादा मसल मास ऐड ऑन करा है जो कि जजेस को देखने नहीं मिला ओलंपिया में, एंड uh, इसके कारण जजेस ने उनको नाइन्थ पोजीशन पे रखा। सो लास्टली दोस्तों मैं यही कहना चाहूँगा कि William Bonac एक पोटेंशियल वाले एथलीट है और ये जो सारी चीज़ें उनके साथ हुई थी वो ओनली पीक वीक के बारे में थे, बिकॉज एक महीना पहले, बीस दिन पहले वो काफ़ी अच्छे एंड फुलर लग रहे थे। तो आई होप कि उनके साथ जो दिक्कत हुई थी वो अभी सॉल्व हुई होगी और वो हेल्दी होंगे। और जब भी वो कम बैक करेंगे दोस्तों, मैं एक आपको गारंटी दे सकता हूँ कि जो आर्नोल्ड क्लासिक उनकी फिजिक थी उससे बेटर ही फिजिक वो दिखाएंगे, बिकॉज उन्होंने हमेशा फेलियर से यही सीखा है और यही एक असली बॉडी बिल्डर का माइंडसेट होता है, असली बॉडी बिल्डर की पहचान होती है। सो गाइज, आप अगर William Bonac के फ़ैन हो देन डेफिनेटली उनके बारे में आप कमेंट्स में लिखना एंड चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना। Thank you so much for watching it. See you soon, love you all.